उत्तरप्रदेश पुलिस के अमानवीय चेहरों की तस्वीरें तो आपने बहुत देखी होंगी लेकिन आज हम आपको यूपी पुलिस के एक सिपाही की दरिया दिली की ऐसी तस्वीरें दिखाएंगे जिसे देख करो और सुनकर पुलिस के प्रतियाप का नजरिया बदल जाएगा जिसमें यूपी के साजहाँपुर में एक सिपाही ने जिंदगी और मौस से जूज रही गायल एवती को अपना खून देकर उसे नई जिंदगी का तोफ़ा दिया है तो अब अपने सिपाही की दरिया दिली से पुलिस अधिकारियों का भी सीना गर्ब से चौड़ा हुआ है इसी के चलते पुलिस के आला अधिकारी सिपाही की मानवता के लिए उसे अब सम्मानित करने की बात कर रहे है पुवाया थाने में तैनात यूपी पुलिस के इस कांस्टेबल का नाम येसकुमार है 2011 बैच के येसकुमार मूल रूप से मुरदाबाज जिले के रहने वाले हैं जैसा नाम वैसा ही इस सिपाही का काम भी है सिपाही येस कुमार के एक काम ने यूपी पुलिस को मानवता की नई पहचान दी है सुरक्षा ड्यूटी में तैनात येस कुमार ने जिन्दगी और मौत से जूज रही एक यूटी को उस वक्त अपना खून दिया जब यूटी को खून देने के नाम पर कोई नहीं मिला दरसल साजहांपुर जिले के पुवाया थाने इलाकें के लखवा गाओं में एक स्रिफरे इवक ने यूटी को गोली मार दी थी जिला अस्पताल से उसे लखनव केजी एंसी रेफर कर दिया गया था इवक्ती के साथ उसकी सुरप्षा के लिए सिपाही यसकुमार को भी साथ में भेजा गया था अधिक खून बह जाने के कारण इवक्ती को खून की बेहत जरूरत थी कमजोर और बुढे माबाफ को देखकर भाँ मौजूद डाक्टर्स ने माबाफ का खून लेने से इंकार कर दिया जब इवक्ती को खून देने वाला कोई नहीं मिला तो डिवटी पर तैनाज सिपाही यसकुमार ने खुद अपना खून देने का फैसला किया और सिपाही के ही खून से जिंदगी और मौज से लड़ रही इवक्ती को नई जिंदगी मिल गई आज वो खत्रे से बाहर बताई जा रही है इवक्ती पुलिस के इस सिपाही का मानना है कि पुलिस डिवटी के साथ हम सबको मानवता के प्रती अपने कर्टब्यों को भी कभी नहीं भूलना चाहिए सिपाही ने अपने पुलिस साथियों से अपील की है कि वो समाज के लिए भी कुछ ऐसा करें जिससे पुलिस विभाग की मानवत्तावादी छबी बन सके बही उत्तरप्रदेश पुलिस के इस सिपाही की दरिया दिली ने पुलिस विभाग के अपसरों का भी सीना गर्ब से चौना कर दिया है पुलिस के अपसरों को इस बात पर गर्ब है कि पुलिस मिभाग में कई ऐसे लोग है जो मानवत्ता की मिसाल पेस करते हैं फिलहाल अब पुलिस अपसर सिपाही येस को पुलिस कारिकरम में सम्मानित करने की बात कर रहे हैं पुलिस की छबी को सकारात्मक बनाने के लिए खुद सूबे के डीजी पी ओपी सिंग ने आगरा में एक खास बर्क साब की थी इसके बाद कई जिलों से यूपी पुलिस के मानपता से जुड़े किस्से सुनने को मिले थे आयसे में जरूरत है यस जैसे इन पुलिस कर्मियों को प्रत्साहित करने की ताकि पुलिस की सकारात्मक छबी भी लोगों के सामने पेस हो सके भीरो रिपोर्ट मेसेजर्ट भूस सेवन